वर्ल्ड टेश्ट चेंपियंशिप 2023-25 में भारत 26 दिसंबर से दच्छिन अफ्रीका के खिलाफ टेश्ट सीरीज खिलने जा रहा है दच्छिन अफ्रीका के धर्ती पर भारत ने पिछले 31 सालों से कोई सीरीज नहीं जीती है अब रोहित शार्मा के पास इतिहास रचने का मौका है वर्ल्ड कप में मिली हार्प की भरपाई करना चाहते हैं लेकिन उने वर्ल्ड कप की अहमियत को खास बताया है वर्ल कप टेश्ट चंपिंशिप 2023 से 25 में भारत 26 दिसंबर से दच्छिन अफ्रीका के खिलाब टेश्ट सीरीज खिलने जा रहा है दच्छिन अफ्रीका की धर्ती पर भारत ने पिछले 31 सालों से कोई सीरीज नहीं जीती है रोहित ने कहा कि हमने दच्छिन अफरिका में तिष्ट सीरीज में कभी जीत हासिल नहीं किये अगर हम यह सीरीज जीत जाते हैं तो मुझे नहीं मालूम कि हम वर्ल्ड कप में मिली हार की भरपाई कर पाएंगे या नहीं लेकिन वर्ल्ड कप वर्ल्ड कप था, हम तुलना नहीं कर सकते हैं बता दे कि वर्ल्ड कप 2023 में भारत को फाइनल में अस्ट्रेलिया के हाथों हार का सामना करना पड़ा था जिसके बाद रोहित शर्मा काफी निराज थे वर्ल्ड कप के बाद रोहीत शार्मा विर्याट कोली और जस्प्रीत बुमरा पहली बार मैदान पर उतरने जा रहे हैं ऐसे में अब रोहीत शार्मा ने इस टेस्ट के जीत पर अपनी राय पेश की है इससे पहले सुरिकुमार यादेव की अगवाई में भारतीय टीम ने सिरीज को बराबरी पर खतम किया पहला मैच बारिश के कारण रध हो गया था इसके बाद केल राहूल की अगवाई में भारत ने वंडर सिरीज में दो एक से जीत हासिल की अब टेस्ट में भारत की नजने जीत दर्ज करके रिकॉर्ड बनाने पर होंगी